डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो क्लास में हम प्रश्नावली आठ दशमलव तीन का तीसरा सवाल हल करेंगे। इस चैप्टर का नाम है बीजी व्यंजक एवं सर्वसमिकाएं, class eight NCERT maths. ठीक है बच्चों, और इस प्रश्नावली का पहला और दूसरा सवाल मैंने आपको समझा दिया है। अगर आपने दोनों सवाल नहीं देखे हैं तो उनके लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप दोनों सवालों को देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए फटाफट से इस वीडियो क्लास को शुरू करते हैं। तो बच्चों तीसरा सवाल है गुणनफल ज्ञात कीजिए। इस सवाल के हमें ये चार भाग दे रखे हैं, ठीक है, हमें इनके गुणनफल ज्ञात करने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट पार्ट से। तो बच्चों फर्स्ट पार्ट में हमें दिया है एक की घात दो गुणा दो एक की घात बाईस गुणा चार एक की घात छब्बीस। हमें इन तीनों की गुणा करनी है। ठीक है, चलिए फटाफट से गुणा कर लेते हैं। तो देखो बच्चों, गुणा करने का आसान तरीका क्या है, एक की घात दो, इसको आप ज्यों का त्यों लिख लो। ठीक है, गुणा। अब हम दो एक की घात बाईस को लिख सकते हैं दो गुणा एक की घात बाईस। ठीक है, गुणा चार एक की घात छब्बीस को हम लिख सकते हैं चार गुणा एक की घात छब्बीस। ठीक है, अब देखो हमें क्या करना है, संख्या की गुणा संख्या से कर लेनी है, फिर बचेगा एक की घात दो, एक की घात बाईस और एक की घात छब्बीस, इनकी गुणा एक साथ करनी है। ठीक है, तो संख्याएं हैं दो गुणा चार, दो गुणा चार, बचा क्या बच्चों, एक की घात दो गुणा एक की घात बाईस गुणा एक की घात छब्बीस, तो इनकी गुणा एक साथ, एक की घात दो गुणा एक की घात बाईस गुणा एक की घात छब्बीस। ठीक है, चलिए फटाफट से गुणा कर लेते हैं। दो गुणा चार आठ हो जाएगा, गुणा एक की घात दो गुणा एक की घात बाईस गुणा एक की घात छब्बीस, तीनों ही ए ए ए हैं, तो हम क्या करेंगे, इन घातों को जोड़ लेंगे। गुणा का नियम क्या कहता है बच्चों, गुणा का नियम कहता है अगर आधार एक जैसे हों तो गुणा में घातों को जोड़ लेते हैं। यहाँ आधार क्या है, ए ए ए, यानी तीनों ही आधार एक जैसे हैं और तीनों में गुणा हो रही है, तो हम क्या करेंगे, इन घातों को जोड़ लेंगे। ठीक है, एक बार ए लिखेंगे फिर सभी घातों को जोड़कर लिखेंगे, तो दो प्लस बाईस चौबीस, चौबीस प्लस छब्बीस पचास, तो हमें मिलेगा एक ही घात पचास। ठीक है, अब आठ की गुणा एक ही घात पचास से करेंगे तो ये हो जाएगा आठ एक ही घात पचास। ये हो गया आंसर फर्स्ट पार्ट का। ठीक है, चलिए सेकंड पार्ट को करते हैं। सेकंड पार्ट में बच्चों में दिया है दो बटे तीन एक्स वाई गुणा माइनस नौ बटे दस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, हमें इन दोनों की गुणा करनी है। ठीक है, चलिए फटाफट से गुणा कर लेते हैं। तो देखो बच्चों, हम दो बटे तीन एक्स वाई को लिख सकते हैं दो बटे तीन गुणा एक्स गुणा वाई, ठीक है, गुणा माइनस नौ बटे दस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को हम लिख सकते हैं माइनस नौ बटे दस गुणा एक्स स्क्वायर गुणा वाई स्क्वायर। ठीक है, अब देखो बच्चों हमें क्या करना है, यहाँ पर संख्या की गुणा संख्या के साथ करनी है, एक्स की गुणा एक्स के साथ करनी है, वाई की गुणा वाई के साथ करनी है। ठीक है, चलिए फटाफट से कर लेते हैं। तो संख्याएं हैं दो बटे तीन गुणा माइनस नौ बटे दस, तो दो बटे तीन गुणा माइनस नौ बटे दस, ठीक है, गुणा बचा क्या, x गुणा x की घात दो, तो इनकी एक साथ गुणा करेंगे, x गुणा x की घात दो, बचा क्या, y गुणा y की घात दो, तो इनकी गुणा हम एक साथ करेंगे, ठीक है, y गुणा y की घात दो। अब चलिए फटाफट से गुणा कर लेते हैं। तो देखो बच्चों, तीन से नौ तीन बार में कैंसिल हो जाएगा, तीन तीन नौ, ठीक है, और दो से दस पाँच बार में कैंसिल हो जाएगा, दो पंजे दस, तो क्या बचेगा, माइनस तीन बटे पाँच, माइनस तीन बटे पाँच गुणा x की गुणा x की घात दो से करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ x की घात एक है, यहाँ x की घात दो है, दोनों ही x x हैं, तो हम इन घातों को जोड़ लेंगे, x लिखेंगे और दोनों घातों को जोड़कर x की घात तीन, ठीक है, गुणा y गुणा y की घात दो, यहाँ से हमें क्या मिलेगा भाई, यहाँ y की घात एक है, यहाँ y की घात दो है, तो भाई y लिखेंगे और इन दोनों घातों को जोड़कर लिख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से हमें क्या मिलेगा, माइनस तीन बटे पाँच गुणा एक्स की घात तीन बाई घात तीन, तो ये हो जाएगा माइनस तीन बटे पाँच एक्स की घात तीन बाई की घात तीन। ये हो गया भाई सेकंड पार्ट का आंसर, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए थर्ड पार्ट को सॉल्व करते हैं। थर्ड पार्ट में बच्चों में दिया है माइनस दस बटे तीन पी क्यू की घात तीन गुणा छः बटे पाँच पी की घात तीन क्यू, ठीक है, इन दोनों की हमें गुणा करनी है। तो चलिए फटाफट से गुणा कर लेते हैं। देखो बच्चों, हम माइनस दस बटे तीन पी क्यू की घात तीन को लिख सकते हैं माइनस दस बटे तीन गुणा पी गुणा क्यू की घात तीन, ठीक है, फिर गुणा छः बटे पाँच पी की घात तीन क्यू, इसको हम लिख सकते हैं छः बटे पाँच गुणा पी की घात तीन गुणा क्यू, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, संख्या की संख्या के साथ गुणा करेंगे, पी की गुणा पी के साथ करेंगे, क्यू की गुणा क्यू के साथ करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम संख्याओं की संख्या से गुणा करेंगे, तो संख्याएं हैं माइनस दस बटे तीन गुणा छः बटे पाँच, ठीक है। फिर बचेगा क्या, p गुणा p की घात तीन, तो इनको एक साथ p गुणा p की घात तीन। फिर क्या बचेगा, q की घात तीन गुणा q, तो इनको एक साथ q की घात तीन गुणा q, ठीक है। अब चलिए फटाफट से गुणा कर लेते हैं। तो यहाँ अगर कैंसिल हो रहा है तो कैंसिल करेंगे पहले, देखो पाँच से दस दो बार में कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और तीन से छः दो बार में कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या, माइनस दो गुणा दो, तो दो दूनी चार, माइनस है तो माइनस भी आ जाएगा, माइनस चार, ठीक है, गुणा P गुणा p की घात तीन, यहाँ p की घात एक है, यहाँ p की घात तीन है, तो ये हो जाएगा भाई p की घात चार गुणा q की घात तीन गुणा q, यहाँ q की घात एक है, यहाँ q की घात तीन है, तो ये हो जाएगा भाई q की घात चार। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अब इनकी गुणा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, माइनस चार पी की घात चार क्यू की घात चार। ये हो गया भाई थर्ड पार्ट का आंसर। ठीक है बच्चों, आई होप सवाल आपको समझ में आया होगा। चलिए लास्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। तो बच्चों लास्ट पार्ट में हमें दिया है x गुणा x की घात दो गुणा x की घात तीन गुणा x की घात चार, चारों ही x x हैं, चारों में गुणा हो रही है, तो हम क्या करेंगे, घातों को जोड़ लेंगे। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, एक बार हम x लिखेंगे। अब यहाँ देखो x की घात एक है, यहाँ दो है, यहाँ तीन है, यहाँ चार है, सबको जोड़ लो, एक और दो तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, तो आंसर हो जाएगा x की घात दस। ये हो गया फोर्थ पार्ट का आंसर। यहाँ पर हमारा ये सवाल कंप्लीट हो जाता है, यानी उत्तर कंप्लीट हो जाता है। उम्मीद है ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो क्लास में।